नई क्राइम थ्रिलर 36 Days में फराह की भूमिका निभा रही एक्ट्रेस neha sharma ने बताया कि किसी ने कभी नहीं सोचा था कि वह एक नेगेटिव कैरेक्टर निभा सकती हैं। शो में अपनी कास्टिंग पर बात करते हुए नेहा, जो एक बोल्ड और रहस्यमयी भूमिका निभा रही हैं, ने शेयर किया, मुझे नहीं लगता कि किसी ने कभी सोचा था कि मैं एक ग्रे किरदार निभा सकती हूँ। इसलिए जब निर्माताओं ने 36 Days के लिए मुझसे contact किया तो मैं वास्तव में excited हो गई। मैंने original बीबीसी शो 35 Days का थोड़ा सा हिस्सा देखा था और मुझे लगा कि यह बिल्कुल दिमाग घुमाने वाला है। उन्होंने कहा, इसलिए जब उन्होंने मुझे इसके एडेप्टेशन में भूमिका निभाने के लिए चुना तो मैं इसका हिस्सा बनने के लिए excited थी। इस परियोजना में शामिल होना कुछ ऐसा है जिसका मैं बेसब्री से इंतजार कर रही थी। मैं यह देखने के लिए ईगर हूँ कि दर्शक कैसी प्रतिक्रिया देते हैं और उम्मीद करती हूँ कि वे इसका आनंद लेंगे। विशाल फुरिया द्वारा निर्देशित यह कहानी सतह के नीचे छिपे काले रहस्यों, बिट्रेयल्स और फॉरबिडन ट्रूथ्स को उजागर करती है। बीबीसी स्टूडियोज इंडिया के सहयोग से अप्लॉज एंटरटेनमेंट द्वारा निर्मित 36 Days यूके शो 35 Days का ऑफिशियल इंडियन अडेप्टेशन है। 36 Days सोनी लिव पर स्ट्रीम हो रहा है। गोवा के एक सीरीन सबअर्बन हाउसिंग एस्टेट पर आधारित यह थ्रिलर दर्शकों को झूठ, धोखे, रोमांस और साजिश की जटिल भूल भुलैया में ले जाता है। काम की बात करें तो नेहा क्रूक, यमला पगला दीवाना टू, यंगिस्तान, तुम बिन टू, तानाजी और जोगीरा सारा रा जैसी फिल्मों का हिस्सा रही हैं।